हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबढ़ें उदेगपूर के विश्वा प्रसिद जगदिश मंदी परिसर में स्थीद देव मंदीर पर बीती रत्री चोरों ने अपना निशाना बना दिया इस दोरान चोर देव मंदी के दान पात्र में से करीब 25,000 रुपे नगत लेकर रफू चकर हो गए चोरी की इस घटना ने एक बार स्वीर शहर की सुरक्षा विवस्ता पर सवालिया निशान लगा दिया है आज अल सुबा जब चोरी की घटना का पता चला तो बड़ी तादात में मंदीर मंदल और आसपास के शेत्रवासी मोके पर जमा हो गए इस दोरान शेत्रवासियों ने देवस्तान विभाग और पुलिस की कार्या प्रनाली को लेकर अपना विरोध दर्श कराया चोरी की घटना की जानकारी मिलने पर घंटागर पुलिस मंदीर परिसर में पहुचे और मोके का मुआयना किया इस दोरान पुलिस ने मंदीर परिसर में लगे CCTV कैमरे को भी खंगाल का सुराग चुटाने की कोशिश की लेकिन पुलिस के हाथों किसी भी तरह का सुराथ नहीं लगा यही नहीं, मंदी परिसर में लगे चार सिसी टीवी कैमरे में से दो सिसी टीवी कैमरों के काम नहीं करने की वज़े से लोगों ने जम कर अपना आकरोश देवस्तान मिर्भाग पर वेक्ट कराया हाला कि गंटागर पुलिस सभी पहलूं को ध्यान में रख कर अपने अनुसंदार में जुटी हुई है अज सुबे जब मंगला आर्थी करने के बाद गढ़े हैं से तो यह वेद मंदीर पूरा बढ़ा हुआ था इसमें लगबाग 30-35,000 रुपए के राशी थी जो मंदीर के साथ सज्जय में काम ली जाती है और आज सुबे जब मंगला आर्थी करने कुजरी जी आये तो यह पूरे आस्फियस तरीके से पड़ा हुआ था पूरे इसमें से नोट सारे चुरा कर ले गया और शुरक्षा की द्रश्टी से बिलकुल भयानक चीज है आज जगदिश मंदीर सुप्रसित मंदीर है और इसमें देवस्तान विभा की तरफ से केमरों की वेवस्ता है तीन गार्ड की वेवस्ता है लेकिन बिलकुल की नियुक की वेवस्ता है जिसमें से एक गार्ड था वो रात को बोल रहा है कि मुझे चिलर की आवा जारी है मुझे पदड़े की आवा जारी है लेकिन वो उसने देखा किया और वापिस हो गया इसलिए देवस्तान विभाक से और प्रसासर से निवदन है कि इस पर सक्ति सक्तिकारवई की जा और सुरक्षा की जा उदेपूर से जागरुट टिवी की रिपोर्ट